हाई, I'm Prisha and welcome to Learn with Prisha इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ कि कम्प्यूटर कोडिंग क्या होता है कम्प्यूटर कोडिंग मैंने कैसे लोन किया है So let's start सबसे पहले हम देखते हैं कि कोडिंग या प्रोग्रामिंग क्या होता है जैसा कि आप जानते हैं कम्प्यूटर एक मशीन है और ये वहीं काम करता है जिसकी से इंस्ट्रक्शन दी जाती है ये जो step by step कम्प्यूटर को इंस्ट्रक्शन दिये जाते हैं इन्हें ही कोडिंग या प्रोग्रामिंग कहते हैं जो व्यक्ति यह इंस्ट्रक्षन्स लिखता है उसे ही कोडर या प्रोग्रामर कहते हैं आईए इसे हमें एक एक्जम्पल से समझते हैं यहीं है teacher और mini हम इनकी बात टीर से समझते हैं टीचर मिनी को कम्प्यूटर लाप से प्रोग्रामिंग की बुक लाने को कहती है लेकिन मिनी को नहीं पता है कि कम्प्यूटर लाप कहा है तो मिनी पूछती है कि कम्प्यूटर लाप कहा है तो टीचर बोलती है कि सीडियो से उपर जाओ फिर राइट गूम जाओ और उसके बाद तीसरे नंबर के रूम के अंदर एंटर कर जाओ और वो ही computer lab है तो teacher mini को instructions दे रही है computer lab तक पहुँचने का तो यहाँ पर teacher एक programmer का काम कर रही है computer की programming बहुत सी languages में बनाई जा सकती है जिने computer language कहते हैं जब मैं second standard में थी तब मैंने scratch सीखी थी और अब मैं third standard में python सीख रही हूँ चलिए मैं आपको scratch का एक छोटा सा demo देती हूँ scratch में आप online या offline programming कर सकते हैं online scratch programming के लिए आपको scratch.mit.edu पर जाना है अब मैं आपको एक छोटा सा program बना के दिखाते हूँ में इन blocks को यूज करके cat को move करते हैं ये जो मैं बना रही हूँ वो बहुत ही basic program है आप scratch में बहुत से अच्छे अच्छे cartoon videos और games बना सकते हैं जैसे जैसे मैं अपने blocks में setting change कर रही हूँ वैसे वैसे cat move कर रही है अब हम gliding का time बढ़ा देते हैं ताकि cat दीरे दीरे move करें अब आप देख सकते हैं जैसे मैं green flag किप पे click करती हूँ तो cat दीरे दीरे move करती है I hope आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो को like करें अगर आपने channel को subscribe नहीं किया है तो subscribe करें झांक्स वर वाचिए